सब्सक्राइब यानि 50 с 60 रुपय का पैर आपको मिल जाएगा ठीक है दोसतों यह अच्छी क्वाल्टी के इससे लो क्वाल्टी लेना है तो वो भी मिल जाएगा लेकिन दोस्तों इतना तो सभी मालों खरीद सकते हो ठीक है 25 से 30 रुपय के बाद उसके बाद दोस्तों आपको कुछ नहीं ले ना है ठीक है जो अक्सर मालो छोटे उसमें आता है यह वाला मोडूल आपने देखा होगा तो दोस्तों इस टैप के आपको काफी मोडूल मिल जाएगी तो इसके अंदर एक विशेशता मैं आपको बताऊंगा और वीडियो को साथ पूरा बनना दोस्तों और अगर दोस्तों आप पूरा वीडियो नहीं देखते हैं तो फिर आपके कोमेंट्स भी रहते हैं कि यह क्या था वह क्या था कहां कनेक्शन होगा होगा तो दोस्तों देखिए जब भी आप मोडूल लेने जाए तो एक बात आपको याद रखनी है कि इस टाइप के आपको काफी सारे मोडू मिल जाएंगे ठीक है फ्रेंस तो यह हैं डबल चैनल में हैं और यहां पर आप इसको कहीं भी आपका कैविनेट बनाके सैट कर सकते हो ठीक है तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि इसका टोटल खर्चा आपका 200 रुपए भी नहीं आने वाला ठीक है फ्रेंस 200 रुपए में बनाके बिल्कुल रैडी कर लोगे तो दोस्तों 50-60 रुपए के सम्थिंग आपके हो गए दो स्पिकर और यह जो मोडल है दोस्तों यह 80 रुपए का मात्र आता है ठीक है लेकिन अब इसको लेना कैसे है डूपलिकेट और ओरिजनल की क्या पैचान है तो दोस्तों यहा बहुत ज्यादा गैप है तो यह आई सी ओरिजनल होती है और इसकी साउंड क्वाल्टी भी सूपर होती है और अब देखिए दोस्तों इस टाइप के मोडूल भी आते हैं मार्किट में यही से मोडूल इसके अंदर लगा है फरक इतना है यह डवल चैनल है सिंगल चैनल है तो इसकी लेक्स देख सकते हो फ्रेंस कितनी पास-पास में है अगर मैं दोनों को एक साथ दिखाऊं तो आप समझेंगे यह देखिए फ्रेंस कितना पास-पास में है तो अगर इसकी साउंड क्वाल्टी की बात करें तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है ठीक है और बहुत हम लाके दे देंगे ठीक है Frens जो चार्ज रहेगा कोरियर का वो आप कर रहेगा 80 रुपए का ये मिलता है मार्किट में तो 80 रुपए का ही आपको हम देंगे ठीक है उस के उपर जो चार्ज लगेगा वो आपको देना पड़ेगा अब दोस्तो इसमें क्या है एक तो आपको Bluetooth मिल जाता है pen drive corridor लगाने का मिल जाता है और FM और इसमें SD card भी आप लगा सकते हो और दूसरी बार दोस्तो अगर आप सोचते हो कि यह तो बैटरी से चलता है तो 78,05 और एक capacitor लगाके आप डारेक्ट इसको 12 बोल्ट से operate कर सकते हो ठी amplifier IC मिल जाएगी जो आपका इस जो आउटपूट है speaker का इस पिकर आउटपूट को यहां से इन दोनों IC से मिल जाता है ठीक है फ्रेंड और यहां पर दोस्तों आपको जो वोल्यूम का मिलेगा वोल्यूम का दोस्तों अगर Bluetooth से connect करोगे तो आपके फोन से ही सारा control हो जाएग और ज्यादा budget नहीं है तो दोस्तों इस battery का जो extra charge रहेगा 50-60 रुपए जो भी आती है ठीक है और दोस्तों यह वाला module अभी मैं आपको चला के दिखाता हूं इतनी sound इतकी बहुत ज्यादा अच्छी होने वाली है तो वीडियो के साथ बने रहे दोस्तों यहां से पूरा मै है तो यहां पर फ्रेंस इस connector को यहां लगा देंगे हम left side में और यह वाला हमारा चला गया right side में तो दोस्तों आपको दिखाने के यानि sound quality सुनाने के लिए मैं इस battery का use कर सकता हूं इसका use कर रहा हूं ठीक है और यहां पर मैंने battery लगा दी है अवी फ्रेंस इसको on करेंगे और इसका जो bluetooth है उसको हम on करके connect कर लेंगे तो दोस्तों इसमें जो sound quality है आप यकीन मानिए बहुत ही जबरदस्त आने वाली है ज्यादा वो भी नहीं कहेंगे कि हाई-फाई वाली लेकिन हाँ दोस्तों आपको सुनके वाक्या में मज़ा आ जाएगा आपकी गाड़ी में जब यह इरिक्सा में उसमें बजाओगे तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है तो यहां से ओन कर लेता हूँ तो यहां पर ओन मैंने कर लिया है अभी हम इसका ब्लूटूथ कनेक्ट कर लेंगे यहां पर अभी देखिए यह सर्च में लगा हुआ है तो यहां पर जो नीचे आएगा तो वह इसका ब्लूटूथ मिलेगा फ्रेंस तो यहां पर मैंने ब्लूटूथ जो है कनेक्ट कर लिया है अभी हम दोस्तों यहां पर एंसियस का म्यूजिक वजाएंगे अब फ्रेंड जो भी आवाज रहेगी इसकी रहेगी अब एंसिया है कर दो कर दो तो दोस्तो इसका sound quality आपने देख लिया होगा बहुत ही जबरदस्त है और आप यह सोचके सलिए अभी तो यह cabinet में fit नहीं है अगर आप इसका मालो cabinet वैसे तो इरिक्सा का बना बनाया मिल जाता है मार्केट में तो उसमें आप जब इसको लगाओगे तो बहुत ही जबरदस sound quality होगा तो दोस्तों comment section में बताना आपको कैसा लगा मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए